प्रियंका गांधी पर सूत्रों के अवाले से एक बड़ी खबर मिल रही है कि इस बार का लोकसभा का चुनाव प्रियंका गांधी नहीं लड़ेंगी। प्रियंका गांधी पुरे देश में चुनाव प्रचार पर फोकस करेंगी। शूत्रों के मताबिक राउल गांधी और केसी वेनु गोपाल चुनाव लड़ा रहे हैं इसलिए प्रियंका पाची की कामकाच पर खेंद्रित रहने चाहती हैं राइबरिली और अमेची पर कॉंग्रिस एक दो दिन में फैसला ले सकती है प्रियंका गांधी के चुनाव नहीं लड़ने को लेकर सूत्रों का दावाच है कि इसके पीछे ये तर्ख है कि तीनों गांधी अगर संसद में जाएंगे तो वंशवाद को लेकर कई सवाल खड़े प्रताव खबर प्रजारो जानकारी के लिए फोन लाइन पर जुर गए है शिवं जानकारी मिल रही है सूत्रों से कि प्रियंका गांधी इस बार लोकसभा चुनाव नहीं लड़ेंगी और चुनाव प्रचार पर फोकस करेंगी इसके अलावा क्या जानकारी प्रत्यासियों को लेकर चर्चा कर रहा है गांधी परिबार के स्विदा मलका अर्जुन खड़गी के पास्थित हो रही है कि प्रियंका गांधी ने अमेठी राइवरी ली दूनों सीटों से चुनाव लड़ने की प्रत्र कर दिया है कि चुकि पार्टी के स्वार्मर प्रेसिडेंट राहूल गांधी संगठन मासचो केशी वेन गुपाल दूनों चुनाव लड़ रहे हैं सौनिया गांधी की इसनी स्वास्थ नहीं है कि उनकी सीट पे उनके दमाद चुनाव लड़ रहे हैं ऐसे में अगर पूरा हाई कमांड चुनाव लड़ेगा तो क्राइसिस मेनेजमेंट कौन करेगा और जो रड़नीतिया बनानी है उसका काम कौन करेगा और प्रयंका चाह सौनिया गांधी और तीनों सदफ से सदन में जाते हैं तो ये बहुत बड़ा मुद्दा बनेगा क्योंकि परिजेपी वन सवाद पर हमला रही है और कहा ये जाएगा कि परिवार के तीनों सदफ से संसद में बैठे हुए हैं इनी दोनों तरकों को रखते हुए प्रयंका गांधी ने सुरुआती बातचीत में अपने हाई कमान को बता जिया है कि वो चुनाओ नहीं लड़ना चाहती हैं अगर वो राइबरेली ते चुनाओ लड़ेंगी तो वहां पर आज से दस दिन कैंपेनिंग करनी पड़ेगी मेहनत करनी पड़ेगी और इस दोरान दूसरे और तीसरे और चौते चरण की वोटिंग होनी है तो लिहाजा इसका नुक्सान पार्टिक होगा सुत्री दावा कर रहे हैं कि अमेठी और राइबरेली दोनों सीटों पर राहूल गांधी को लेकर चाचा हो रही है लेकिन इस सित्री अभी इस पष्ट नहीं हो पाई है क्य कि राहूल चाहते हैं कि वो केरल के वाइबरेली से चौनाओ लड़ते हैं और जीतते हैं तो उसके बाद पार्टिक लिए बड़ा धर्म संकट खड़ा हो जाएगा फिलाल तूती है दावा कर रहे हैं कि प्रहांका चौनाओ नहीं लड़ेंगे लेकि राहूल के चौनाओ गंटे में मोहल लग सकती है, सस्पेंस कात्म हो सकता है कि वो चुनाव लड़ेंगे या वो चुनाव नहीं लड़ेंगे या फिर दोनों सीटों से कॉंग्रिस नए कंजियर्ट देगी ठीक है बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए आपका सुत्रों के मताबिक एक बड़ी खबर आ रही है कि कॉंग्रिस नेता राहूल गांधी और प्रियंका गांधी के अमेची और राइबरेली से चुनाव लड़ने पर फैसला नहीं हो पाया है और खबर ये है कि इस मसले पर बातशीत अभी जारी है लेकिन अभी तक राहूल गांधी ने अमेची से चुनाव लड़ने पर हामी नहीं भरी है राहूल और प्रियंका पर अभी फैसला नहीं हो पाया है ये खबर सुत्रों के हवाले से मिल रही है